कल के मैच की तरह जो भी होगा।
अनुराग रैना, अनुराग अनुराग, क्या खबर?
पहला रुझान पहला रुझान हमको मिल रहा है, पहला रुझान।
अनुराग, पहला रुझान।
रैना जी, कहां से है रुझान और क्या मिल रहा है?
Lohardaga Lohardaga से हमें पहला रुझान मिल रहा है, अभी Congress आगे है।
Lohardaga Congress,
तो Lohardaga से Congress आगे है और ये पोस्टल बैलेट का है। वहां पर चूंकि होता ऐसा कि कहां कहीं पर पांच या दस पोस्टल बैलेट हो।
Lohardaga से पहला Rameshwar Oraon Congress के आगे चल रहे हैं। जी हां, पोस्टल बैलेट है, पोस्टल बैलेट है अनुराग। तो अभी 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 तो लेकिन रुझान तो बताया ही जा सकता है ना, चाहे पोस्टल ही हो।
चिट्ठी पत्री में आगे।
ये तो मेरा किशोर, ये तो मेरा पहले ही प्रेडिक्शन गलत हो गया यार।
हाँ <laughs> तो पहला पहला रुझान जो आ रहा है, पहला रुझान Lohardaga से Rameshwar Oraon Congress के आगे चल रहे हैं। ये बिल्कुल शुरुआती है क्योंकि अभी तो वोटों की गिनती शुरू हुई है, ये तो बिल्कुल पोस्टल है, अभी तो बिल्कुल शुरू हुई है। पहला रुझान जो काउंटिंग सेंटर से पहला कांटेक्ट किया है हमारे लाइव रिजल्ट हब पर, वो पहला कांटेक्ट आया है इस खबर के साथ कि Lohardaga सीट से, Lohardaga जिले की Lohardaga सीट से Rameshwar Oraon Congress के आगे चल रहे हैं। यही आप अपनी बाईं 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 तरफ अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। अभी तक एक ही रुझान है, वो है Rameshwar Oraon का Lohardaga सीट से। तो शुरुआत जो है वो Congress के लिए अच्छी रही है या एक शुभ संकेत रही है? नीरज,
बिल्कुल किशोर, Congress के लिए एक अच्छी खबर और आप
मैं मैं रोक रहा हूं, मैं रोक रहा हूं, मैं रोक रहा हूं, अनुराग फिर बुला रहे हैं। जी अनुराग बताइए, दूसरा रुझान
दूसरा रुझान, दूसरा रुझान हमारे पास आ गया है। दूसरा रुझान BJP के पक्ष में जाता दिख रहा है। कहां से है रुझान, कौन आगे?
BJP
ये देवघर के सारठ से है, देवघर के सारठ से, सारठ
एक होगा और तो
देवघर के सारठ से BJP आगे चल रही है।
सारठ, सारठ सीट से रणधीर सिंह BJP के आगे चल रहे हैं। जी हां, सारठ सीट से BJP के रणधीर सिंह आगे चल रहे हैं। Lohardaga से Congress आगे चल रही है। तो एक पहला रुझान जो आया Congress के पक्ष में, दूसरा रुझान आया BJP के पक्ष में, बराबर हो गया है। दो सीटों के अभी तक रुझान आए हैं, एक BJP एक Congress गठबंधन, एक BJP एक Congress गठबंधन। एक सीट है Lohardaga जहां Congress आगे है, दूसरी सीट है सारठ जहां रणधीर सिंह BJP के आगे चल रहे हैं। तो यह मामला अभी तक का तो बराबर हुआ। रामकृपाल जी।
बिल्कुल, जैसा देखिए अभी तो इतनी इस पे कोई प्रेडिक्शन करना बड़ा मुश्किल है, कई बार हम लोग करके धोखा खा चुके हैं।
जी मैं रोक रहा हूं, अरुण बुला रहे हैं मैं। अरुण जी बताइए।
किशोर, पहले जिस आम आदमी से हमने बात की उसने कहा Congress को वोट दिया, आपने रुझान में भी बताया पोस्टर बैलेट में Congress आगे चले। लेकिन एक तस्वीर मैं आपको जिसका जिक्र आप कर रहे थे वो दिखाना चाहता हूं। राहुल गांधी के चेहरे के साथ हेमंत सोरेन का जो चेहरा था, यही जो पोस्टर है ये पूरे शहर में प्रमुखता से लगाए गए हैं। और इसमें देखिए सोनिया गांधी, शिबू सोरेन, लालू यादव, आरपीएन सिंह और उसके साथ इधर स्टेट की लीडरशिप है। तो जिस पोस्टर की आप बात कर रहे थे, जिस महागठबंधन की बात कर रहे थे, वो एक तरह से जो जीत का दावा कर रहा है इसी आधार पर कर रहा है कि ये जो तीनों दल हैं वो इकट्ठा हैं और इस तरह के जो पोस्टर हैं चौक चौराहे पर लगाए गए हैं।
मैं रोक रहा हूं अनुराग, तीसरा रुझान, अनुराग तीसरा रुझान,
तीसरा रुझान हमारे पास आ रहा है और इस बार JMM के पक्ष में तीसरा रुझान है। कहां से है ये रुझान?
धनबाद विधानसभा सीट से JMM आगे है।
धनबाद विधानसभा सीट से JMM आगे है, तो अब Congress प्लस हो गया है दो।
और उधर हेमंत सोरेन दुमका से आगे चल रहे हैं। चार रुझान आ गए अनुराग।
और हे
धनबाद से BJP पीछे चल रही है।
जी बिल्कुल, हेमंत सोरेन का भी आ गया।
जी हाँ जी हाँ, हेमंत सोरेन, हेमंत सोरेन दुमका से आगे चल रहे हैं। चार रुझान अभी तक आए हैं, दो गठबंधन एक BJP, दो गठबंधन एक BJP, चार रुझान है। दुमका से हेमंत सोरेन JMM के आगे चल रहे हैं, सारठ से रणधीर सिंह BJP के वो आगे चल रहे हैं, धनबाद से राज सिन्हा BJP के पीछे चल रहे हैं और Lohardaga से Rameshwar Oraon Congress के आगे चल रहे हैं। तो अभी तक चार रुझान, लुइस मिरांडी BJP की पीछे चल रही है दुमका से, वो हेमंत सोरेन से हार रही हैं, अभी हार नहीं रही हैं, पीछे चल रही हैं। अभी ये बिल्कुल शुरुआती रुझान है, अभी कुछ ही मिनट हुए हैं ईवीएम खुले हुए और एक सीट अन्य, एक सीट पर अन्य आगे चल रहे हैं। एक ये अन्य, अन्य कौन सी पार्टी है वो देखना पड़ेगा। अभी तक जो, जो एक, एक सीट पर एक, एक सीट पर एक निर्दलीय आगे चल रहे हैं। आ, ये सीट है धनबाद की, धनबाद की सीट पर आ, इन मुख्य पार्टियों से कोई आगे नहीं है।
बात से
मनीलाल हैं JMM यू से किशोर, जो अन्य में आगे चल रहे हैं।
हाँ, कौन है ये धनबाद सीट से?
मैं, ये कौन है जो जे, JMM यू से कैंडिडेट हैं?
ये धनबाद कॉन्स्टिट्यूएंसी के हैं, मनीलाल महतो।
हाँ। मनीलाल महतो अन्य में जो आपने बताया वो JMM यू हैं, JMM यू से है वो, और वो आगे चल रहे हैं फिलहाल।
जी हाँ, JMM यू ये, ये, ये एक मुख्य JMM नहीं है, उससे टूटी हुई पार्टी है, वहां से मनीलाल महतो धनबाद सीट से आगे चल रहे हैं। पांच रुझान अभी तक आ चुके हैं, तीन गठबंधन के पक्ष में, एक अन्य धनबाद की सीट और सिर्फ एक सीट पर BJP आगे चल रही है, सिर्फ एक सीट पर BJP आगे चल रही है। वो सीट है सारठ की सीट, जहां से रणधीर सिंह आगे चल रहे हैं। दुमका से लुइस मरांडी पीछे चल रही है BJP की, हेमंत सोरेन आगे चल रहे हैं JMM के। दुमका से एक, एक और सीट है जहां से हेमंत सोरेन लड़ रहे हैं, उसका अभी तक रुझान नहीं आया है। BJP सिर्फ एक सीट पर आगे चल रही है, सारठ की सीट।
और रुझान हमारे पास आ रहा है, ये एक और रुझान किशोर हमारे पास आ रहा है, क्या रुझान है ये बताइए।
जी जी
गिरिडीह कॉन्स्टिट्यूएंसी में डुमरी है, वहां से जगन्नाथ महतो है JMM के लीडिंग।
हाँ, JMM का ही, JMM के पक्ष में ही गया है ये रुझान भी, तो चार हो गए हैं अब Congress प्लस
जी हाँ, चार Congress प्लस, छह में से चार Congress प्लस। और ये देखिए, ये नक्शे पे यहां पर धीरे धीरे ये नीला भरता जा रहा है। ये चार सीटें हैं Congress की, ऐसे ये पूरा नक्शा भरेगा। यहां पर मैं चाहूंगा ये ये क्लोजअप करके दिखाया जाए। ये यहां पर ये नक्शा जो है इसमें चार सीटें जो हैं ये Congress के उसमें जा रही हैं। ये देखिए, ये इस तरीके से ये ये चार, चार जो हैं ये नीले हो रहे हैं। ये इस तरह से झारखंड का नक्शे का रंग भरेगा जैसे जैसे सीटें आएंगी। सात सीटों के रुझान आ चुके हैं, पांच, पांच गठबंधन, फाइव वन चल रहा है इस वक्त।
है ये।
इस वक्त Lohardaga से Congress आगे चल रही है, Rameshwar Oraon और
पाकुड़ से Congress के आलमगीर आलम अभी लीड कर।
पाकुड़ से Congress आगे चल रही है, एक और रुझान आ गया किशोर, पाकुड़ से Congress आगे चल रही है, तो पांच हो गए हैं अब Congress प्लस के पक्ष में।
आ, जी हाँ, आलमगीर आलम आलमगीर साहब पाकुड़ से आगे चल रहे हैं Congress के, खूंटी से BJP आगे चल रही है। दो सीटें BJP की, खूंटी और सारठ, बाकी सब सीटों पर गठबंधन आगे चल रहा है पांच सीटों पर, और एक पर अन्य जेएमएमयू आगे चल रहा है। जी हाँ,
BJP आगे चल रही है, एक और रुझान आ गया।
जी जी टुंडी से मथुरा महतो JMM के आगे चल रहे हैं। देवघर से नारायण दास BJP के आगे चल रहे हैं। देवघर से सुरेश पासवान एलजेडी के, माफ कीजिएगा आरजेडी के पीछे चल रहे हैं। खूंटी से नीलकंठ सिंह मुंडा BJP के आगे चल रहे हैं। तीन सीटें BJP, नौ सीटों के अभी तक रुझान आ चुके हैं। पांच गठबंधन, तीन BJP, गठबंधन आगे निकलता हुआ। बिल्कुल शुरुआती रुझान है ये, ध्यान रखिए, बिल्कुल शुरुआती रुझान है। अभी आठ बजकर आठ मिनट ही हुए हैं। ये रुझान एक एक करके हर सीट के आ रहे हैं। तोरपा से कोचे मुंडा BJP के आगे चल रहे हैं। चार सीटों पर BJP अब पकड़ बनाती हुई, BJP गठबंधन के करीब पहुंचती हुई। दस सीटों के रुझान में पांच चार का स्कोर चल रहा है। पांच में गठबंधन, चार पर BJP, चार पर भी, पांच पांच हो गया। ग्यारह में पांच पांच, पांच BJP, पांच Congress, और धीरे धीरे दोनों बराबर हो चुके। छह, अब छह, छह Congress गठबंधन, पांच BJP, बारह में छह Congress गठबंधन, पांच BJP. BJP ज्यादा पीछे नहीं है, BJP ज्यादा पीछे नहीं है, और Congress गठबंधन दोनों मिला के छह हो रहे हैं, जबकि BJP अकेली पांच सीटों पर आगे है। छह छह हो गया, तेरह सीटों में छह छह, छह BJP, छह Congress गठबंधन, बिल्कुल बराबर का मुकाबला चल रहा है यहां पर, बिल्कुल कांटे का मुकाबला चल रहा है दोनों पार्टियों के बीच। शुरुआती रुझानों में तेरह सीटों के रुझान आ चुके हैं, इक्यासी में से छह पर BJP, सात पर BJP, BJP आगे निकल गई। चौदह में सात पर BJP, छह पर Congress गठबंधन, सात पर BJP, छह पर Congress गठबंधन।
किशोर
अब ये विज्ञापन के एल बैंड जो आ रहे हैं, हम गुजारिश करेंगे विज्ञापन के एल बैंड जो है अभी कुछ कुछ वक्त तक हटा ना, ना लाए जाएं, तब तक हम सीटों के रुझान देख सकें।
किशोर एक दिलचस्प ट्रेंड जो दिख रहा है अभी,
पंद्रह में सात BJP, छह पर Congress गठबंधन, पंद्रह में सात BJP, छह पर Congress गठबंधन, यानी BJP आगे चल रही है।
किशोर
पंद्रह सीटों के अभी तक जो रुझान आए हैं, शुरुआत अनुराग, BJP आगे निकल गई है।
किशोर बिल्कुल, और रांची में दिलचस्प दिख रहा है कि रांची की दोनों सीटों पर BJP के पक्ष में रुझान आया अभी तक, तो शहरी इलाकों में पूरी तरह से पकड़ बनाए हुए BJP अपनी, रांची की सिटी की दोनों सीटों पर BJP आगे है।